Hello friends, welcome to diploma with sonu. आज हम लोग बात करने वाले हैं environmental engineering के बारे में। पिछले लेक्चर में हम लोग बात कर चुके थे लेक्चर 12 में व्हाट इज़ सैनिटेशन और सैनिटेशन के नेसेसिटी के बारे में और नादेप के बारे में जाने थे इन द प्रीवियस लेक्चर। इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे सबसे आगे UNIT-7 में ENVIRONMENTAL SANITATION का बचा हुआ पॉइंट के बारे में, जो कि है वर्मी कंपोस्टिंग और Vermiculture के बारे में हम लोग को पढ़ना है। तो आइए सबसे आगे फर्स्टली पॉइंट को देख लेते हैं सिलेबस के अनुसार क्या-क्या बचा हुआ है। तो देखिए नादेप तक हम लोग का हो चुका था कंप्लीट। उसके बाद है Vermiculture और Emerging Trends के पूरा पॉइंट 7.2 का बचा हुआ है। सबसे आगे Gadge Baba Swachhatha Abhiyan, Low cost latrines और jalswarajya scheme, ये तीनों पॉइंट बचा हुआ है 7.2 से, और एक Vermiculture पॉइंट बचा हुआ है। सबसे आगे हम लोग Vermiculture के बारे में जानेंगे कि Vermiculture क्या होता है, उसके डेफिनेशन और कैसे किया जाता है, पूरे प्रोसेस के बारे में समझते हैं। तो आइए सबसे फर्स्ट पॉइंट को देखते हैं Vermiculture में। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे आगे Vermiculture के डेफिनेशन के बारे में समझते हैं, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। तो देखिए Vermiculture क्या होता है। तो Vermiculture means artificial rearing of cultivation of worms, earthworms and the technology is the scientific process of using them for the betterment of human beings. Vermiculture क्या है? तो Vermiculture एक आर्टिफिशियल प्रोसेस होता है जिसमें हम लोग अर्थवर्म्स और वर्म्स को प्रोडक्शन करते हैं, उसको बढ़ाते हैं और भी क्या है एक साइंटिफिक प्रोसेस के मदद से उसको हम लोग ह्यूमन बींग्स के लिए फ़ायदेमंद के लिए उपयोग करते हैं, ह्यूमन बींग्स के फ़ायदे के लिए उपयोग किया जाता है। Vermicompost is excreta of earthworm which is rich in humus. Vermicompost क्या है? तो वो एक्सक्रिएटा होता है अर्थवर्म्स का, जो ह्यूमस में, ह्यूमस के मात्रा में जिसमें ज़्यादा होता है, उस टाइप का अर्थवर्म्स का एक्सक्रिएटा को वर्मी कंपोस्ट बोला जाता है। तो Vermiculture क्या है? तो Vermiculture एक आर्टिफिशियल प्रोसेस होता है जिसमें हम लोग कल्टीवेशन ऑफ वर्म्स को करते हैं, जिसके यूज से हम लोग साइंटिफिक मदद से क्या कि ह्यूमन बींग्स के बेटरमेंट के लिए उसका आगे इस्तेमाल करते हैं। जैसे आप लोग सुने होंगे फर्टिलाइज़र, तो ये एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र होता है जिसमें हम लोग अर्थवर्म्स के ही एक्सक्रिएटा का उपयोग करते हैं। तो सबसे आगे Vermiculture के अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की तरफ देखते हैं।
तो देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट पॉइंट हम लोग को पढ़ना होता है Vermiculture का एडवांटेज और लिमिटेशन के बारे में। तो सबसे आगे आइए देखते हैं एडवांटेज को। सबसे फर्स्ट एडवांटेज क्या है, तो vermicompost is an eco friendly nature and fertilizer prepared from biodegradable organic waste is free from chemical inputs. Vermicompost क्या है, तो वर्मी कंपोस्ट इको नो इको फ्रेंडली है और उसमें नेचुरल फर्टिलाइजर से वो बनाया जाता है और बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक वेस्ट से इसको बनाया जाता है। इसमें कोई केमिकल की मात्रा नहीं होता है। और इसके नेक्स्ट पॉइंट क्या है, एडवांटेज है ये सब, it does not have any adverse effect on soil, plant and environment. इसका कोई एडवर्स इफेक्ट नहीं है, कोई रिएक्शन ये नहीं करता है ताकि जिससे कोई प्लांट या इन्वायरमेंट को खतरा हो सके। It involves improves soil aeration, texture and tilth, thereby reducing the soil compaction. देखिए ये क्या करता है, इम्प्रूव करता है सॉइल एरिएशन को, टेक्सचर को और इसको सॉइल कंपैक्शन को और रिड्यूस कर जाता है। It improves water retention capacity of soil because of its high organic matter content. Vermiculture के द्वारा ही क्या कि जब Vermiculture का उपयोग करते हैं, इसका फर्टिलाइज़र का उपयोग करते हैं, तो इसमें कैपेसिटी होता है सॉइल को, इस जो हम लोग उपयोग करेंगे तो ये सॉइल के कैपेसिटी को बढ़ा देता है इस तरह कि वाटर रिटेन करे, वाटर उस पर मॉइस्चर बना हुआ रहे। तो ये हाई ऑर्गेनिक मैटर कंटेंट के वजह से ये सब होता है। It promotes better root growth and nutrient absorbent. ये न्यूट्रिएंट एब्जॉर्बमेंट और बेटर रूट ग्रोथ के लिए हेल्पफुल है। इसके बाद it improves nutrient status of soil both macro nutrients and micro nutrients. ये क्या करता है, ये इम्प्रूव करता है जो भी न्यूट्रिएंट का ज़रूरत पड़ता है सॉइल, जिसको माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, तो ये दोनों न्यूट्रिएंट्स को और भी इम्प्रूव करता है, ये सबको पूर्ति करता है। तो ये तो बात हुआ इसके एडवांटेज के बारे में। अब इसका हम लोग प्रिवेंशन के देख लेते हैं कि प्रिवेंशन ऑफ वर्मी कंपोस्टिंग क्या होता है। नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड, वर्मी कंपोस्टिंग का प्रिकॉशंस के बारे में हम लोग को पढ़ना है। तो आइए पॉइंट के बारे में सबसे आप फर्स्ट पॉइंट को समझते हैं। Vermicompost pit should be protected from direct sunlight. जो वर्मी कंपोस्ट पीट होता है, पीट मतलब सिंपली एक rectangular box type cubical box बोलेंगे फ्रेंड। रेक्टेंगुलर तो सिर्फ प्लान उसका दिखेगा, लेकिन जो थ्री डी पिक्चर अगर बोलें तो ये क्यूबिकल बॉक्स टाइप होता है। तो ये जो हो, ये रेगुलर जो सनलाइट हो उससे बचा हुआ रहना चाहिए, ठीक है, उसके सामने नहीं होना चाहिए, डायरेक्ट सनलाइट में नहीं होना चाहिए। ये फर्स्ट पॉइंट है, vermicompost pit should be protected from direct sunlight.
सेकंड पॉइंट है to maintain moisture level spray water on the pit as and when required. जैसा कि मॉइस्चर लेवल को मेंटेन करने के लिए जब जब ज़रूरत रहे जब जब वहाँ पे क्या पानी का छिड़काव करना चाहिए, स्प्रे वाटर को हम लोग को करना चाहिए, वाटर को स्प्रे करना चाहिए। फिर थर्ड पॉइंट हम लोग का है protect the worms from ant rat and bird. हम लोग को वॉर्म्स को प्रोटेक्ट करना होता है एंट के, एंट से, रैट से और बर्ड से। तो इससे क्या होगा कि अगर प्रोटेक्ट नहीं करेंगे तो क्या होगा कि सभी जितना वहाँ पे वॉर्म को, वहाँ पे कंपोस्ट वार्मिंग को हम लोग एग्री के इस टाइप में जब प्रोडक्शन करते रहे होंगे, वर्म को प्रोडक्शन कर रहे होंगे, तो ज़्यादातर ये सब के ही वजह से ज़्यादातर जो हम लोग वहाँ पे प्रोडक्शन जब पैदा करते रहते हैं तो वो सब क्या हो जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं, वो सब नष्ट हो जाते हैं। ये सब क्या करता है, वो सबको अपना चारा बना लेता है, खा पी लेता है ये सब, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं कि वर्मी कंपोस्टिंग के बारे में। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड वर्मी कंपोस्ट के बारे में, वो पॉइंट हम लोग समझने की यहाँ पे कोशिश करेंगे। तो देखिए सबसे फर्स्ट पॉइंट ये है the the process of using worms and micro organism to turn kitchen waste into a black earthy smelling nutrient rich humus vermicompost. देखिए हम लोग वर्मी कंपोस्ट के बारे में क्या पढ़े हैं कि वर्मी कंपोस्ट Vermiculture के बारे में पीछे पढ़े हम लोग। तो Vermiculture क्या है, तो ये एक प्रोसेस होता है जिसमें हम लोग माइक्रो ऑर्गेनिज्म और जो बोल सकते हैं बॉम्ब को प्रोडक्शन करते हैं। तो यूजिंग बॉम्ब्स का हम लोग क्या माइक्रो ऑर्गेनिज्म को जो भी किचन के द्वारा जो ब्लैक और माइक्रो ऑर्गेनिज्म वहाँ से निकलता है उसको हम लोग चेंज कर देते हैं अर्थी स्मेलिंग और न्यूट्रिएंट रिच ह्यूमस के रूप में, जिसको हम लोग नाम देते हैं vermicompost. Containing a water soluble nutrient, vermicompost is an excellent nutrient rich organic fertilizer and soil conditioner. जैसा कि बात करें तो सॉइल सोल्यूबल न्यूट्रिएंट के साथ ही क्या उसमें वाटर की मात्रा को भी रिटेंशन करने की क्षमता हो जाता है। इस चलते वर्मी कम कंपोस्ट क्या है, एक excellent nutrient rich organic fertilizer के रूप में हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है मटेरियल रिक्वायर्ड। वर्मी कंपोस्टिंग करने के लिए क्या क्या मटेरियल की ज़रूरत पड़ता है उसके बारे में बात किया जा रहा है। तो देखिए मटेरियल्स रिक्वायर्ड में सबसे फर्स्ट होता है वॉर्म बिन। जो वॉर्म बिन होता है उसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं। उसके बाद में वेडिंग वॉर्म बिन जैसे वहाँ पे प्रोडक्शन किया गया उसके बाद में बेडिंग पे उसको ऊपर रखा जाता है, फिर उसको वाटर की ज़रूरत पड़ता है, फिर वॉर्म्स की ज़रूरत पड़ता है, फिर फूड स्क्रैप्स की ज़रूरत पड़ता है। टेम्परेचर जो होता है वो ट्वेल्व डिग्री से ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस होना चाहिए, ट्वेल्व डिग्री से ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस तक, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट में देखिए क्या क्या सूटेबल स्पीसीज हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ कुछ का नाम यहाँ पे दिया गया है, जैसे एक है आइसेनिया फेटिडा, उसके बाद आता है आइसेनिया हॉर्टेंसिया सिस हॉर्टेंसिस, उसके बाद में ल्यूम्ब्रिकस रुबिलस, फिर आता है यूड्रिलस और यूएजीनिया, उसके बाद में प्रियोवानेक्स और एक्सकवे एक्सकवेटस। तो ये सब सब वॉर्म का ही एग्जाम्पल है। ये सब वॉर्म का ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है वर्मी कंपोस्टिंग के प्रोसेस को करने के लिए। यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे ये Vermiculture का ही एक एग्जाम्पल यहाँ पे आपको दिखाया गया है। ये देखिए जो ये रेक्टेंगुलर बॉक्स है इसी को हम लोग Vermiculture बॉक्स के रूप में जानते हैं। इसको डायमेंशन के बारे में हम लोग आगे देखते हैं। यहाँ पे जो ये सब आप देख रहे हैं ये सब यहाँ पे देखने आए हैं कि कैसे वर्मी कंपो Vermiculture किया जाता है। यहाँ पे कुछ कुछ लेबर भी होंगे, तो वो लेबर क्या, ये देखिए यहाँ पे लेबर हैं, ये लेबर क्या कि यहाँ पे आपको दिखा रहे होंगे कि कैसे वर्मी कम कल्चर किया जाता है। ये सब देखिए वॉर्म्स का कि कैसे वॉर्म्स यहाँ पे किस टाइप का वॉर्म्स यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है। ये यहाँ पे वॉर्म का ही फिगर है, ठीक है, इस टाइप में। इसके बाद में नेक्स्ट हम लोग देखते हैं प्रोसेस ऑफ वर्मी कंपोस्टिंग। ये लास्ट पॉइंट है हम लोग का Vermiculture के बारे में, ज़्यादा चीज़ नहीं जानना है, प्रोसेस के बारे में समझ जाएंगे, सभी चीज़ों के बारे में क्लियर हो जाएगा। सबसे आगे प्रोसेस में अगर बात करें तो कलेक्शन, और सबसे आगे कलेक्शन आता है। तो कलेक्शन में अर्थवॉर्म कास्टिंग के हम लोग कलेक्शन करते हैं। Earthworm can be can be collected by observing earthworm casting. Earthworm casting का अगर हम लोग देखते रहें कि कहाँ पे अर्थवर्म है तो वहाँ से हम लोग कलेक्ट कर सकते हैं उसको। फिर construction of vermi bed and compost pit, ये कंपोस्ट पिट जो रेक्टेंगुलर पिट वहाँ दिखाए थे उसको बनाना और वर्मी बेड को बनाने के लिए कंस्ट्रक्शन होता है सेकेंड प्रोसेस। उसके बाद में आता है separation of earthworms and solid waste. जो अर्थवर्म हो गए और उसमें जो हम लोग वेस्ट मटेरियल डालते हैं उसके बाद जो एक्सक्रिएटा उसको बचता है तो वर्मी कंपोस्ट हीप के द्वारा, हीप उसको नाम देते हैं। जैसे हीप मतलब क्या, ढेर, तो वही वर्मी कंपोस्ट है जिसका हीप होता है, उसको हम लोग सेपरेट करते हैं सॉलिड वॉर्म से और उसके बाद में उसको मेसिंग करते हैं और उसके बाद इसको पैकेजिंग किया जाता है और लेबल लगाया जाता है जिस कंपनी का है। फिर इसके बाद आता है transporting, transportation and marketing. Transportation and marketing simply अगर जो बैग पैक हो चुका है उसको हम लोग ट्रांसपोर्ट करते हैं ग्रीन हाउस प्लांट के पास या प्लांट नर्सरीज के पास या गार्डनर्स के पास। तो ये तो पूरा प्रोसेस के बात आया कि प्रोसेस ऑफ वर्मी कंपोस्टिंग क्या है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हम लोग को पढ़ना होता है Emerging Trends के बारे में, जो कि है Sant Gadge Baba Swachhatha Abhiyan के बारे में हम लोग जानेंगे और उसके बाद में Low cost latrines और स्वराज्य स्कीम के बारे में समझते हैं। तो आइए सबसे आगे वर्मी कंपोस्टिंग का हम लोग डायमेंशन को देख लेते हैं एक बार।
तो देखिए फ्रेंड, यही है, हम लोग इसी पॉइंट के बारे में बात कर रहे थे। इसमें हम लोग बात करेंगे सबसे आगे कंस्ट्रक्शन ऑफ Vermiculture पिट्स के बारे में। तो इसमें साइज ऑफ पिट जो होता है उसका लेंथ वन मीटर होता है और विड्थ इसका होता है जीरो पॉइंट नाइन मीटर और हाइट होता है वन पॉइंट फाइव मीटर। यानी एल बी एच के अगर रूप में जाने तो one into zero point nine into one point five के डायमेंशन में ये रहता है। तो ये कुछ इस टाइप हम जैसा कि आपको बात बोले थे कि क्यूबिकल शेप टाइप इसका होता है, इस टाइप इसका शेप होता है। इसमें सभी चीज़ों के बारे में बता दिया गया है डायमेंशन, लेकिन जो इसका जो यहाँ पे टी है, जो यहाँ पे थिकनेस जो होगा जीरो पॉइंट वन फाइव मीटर रखा जाता है। तो इसका यहाँ पे एक है वॉल्यूम, यहाँ पे थिकनेस आपको बता दिया गया है, यही है वेरियस साइजेज ऑफ पीट। एक यहाँ पे अनदर साइज भी है जो B is equal to zero point five metre होता है, L is equal to zero point five metre, H is equal to one metre and T is equal to zero point one five metre. तो ये तो बात हुआ कि वर्मी कंपोस्टिंग पिट जो होता है उसका साइज के बारे में। अब नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं जो कि है Emerging Trends के बारे में। तो आइए समझते हैं सबसे फर्स्ट पॉइंट। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड, वो है संत गाडगे बाबा गाडगे बाबा ग्राम स्वच्छता अभियान के बारे में। तो देखिए संत Gadge Baba Swachhatha Abhiyan को जानने से पहले कुछ कुछ हम लोग जान लेते हैं। देखिए संत गाडगे बाबा एक वहाँ पे एक प्रोस्पेरिटी की तरह वो आदमी थे कि वो अपने गाँव को डिपेंडेंसी से बचाएं, कि आप गवर्नमेंट पे डिपेंड ना रहे, अपने से अपने गाँव को साफ रखिए, अपने गाँव के पानी को पीने के लिए साफ रखिए। वो स्वच्छता के बारे में महाराष्ट्र में एक बता सकते हैं कि महात्मा गांधी के रूप में जाने जाते हैं स्वच्छता के लिए। संत गाडगे बाबा ग्राम स्वच्छता अभियान दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार से दो हज़ार एक के बीच में चलाया गया था। दो हज़ार से दो हज़ार एक के बीच में इसको चलाया गया था। इसका मेनली एम यही था कि कैसे गाँव को स्वच्छ करें और उसको कैसे हम लोग डिपेंडेंसी से बचाएं, कि आप गवर्नमेंट पे डिपेंड ना रहें, आप अपने गाँव को खुद ही साफ करें। तो देखिए आप कुछ कुछ पॉइंट के बारे में जानते हैं। Sant Gadge Baba Gram Swachhata Abhiyan is an innovative experiment based on exclusively on community participation. ये क्या था, एक एक्सपेरिमेंट की तरह था कि जिसमें कम्युनिटी पार्टिसिपेशन को देखना था कि कैसे कम्युनिटी साथ देती है या नहीं। Experiment aims to eradicate unhealthy, ugly and embarrassing atmosphere by adopting healthy practices and house at household and community level along with the developing facility to make the life easy. Experiment का यही उद्देश्य था कि कैसे अनहेल्दी और अगली और एम्ब्रेसिंग, एम्ब्रेसिंग एटमॉस्फेयर को छोड़ा जा सके। जैसा कि जानिए पहले गांव में क्या था कि अनहेल्दी, अनहेल्दी इन्वायरमेंट था। अनहेल्दी इन्वायरमेंट बोलने का मतलब क्या है कि कहीं-कहीं ज़्यादातर कूड़ा कचरा हुआ करता था, कभी साफ सफाई नहीं किया होता था, जिससे क्या होता था कि डिजीज ज़्यादा वहाँ फैलाव होता था डिजीज का। तो ये सबसे बचाव के लिए ही एक इस एक्सपेरिमेंट को किया गया था कि अनहेल्दी और अगली और एम्ब्रेसिंग एटमॉस्फेयर को कैसे इरेडिकेट, इरेडिकेट मतलब छोड़ा, छोड़ देना चाहिए और हेल्दी प्रैक्टिसेस को अपमान, अपनाना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, it also aims to reduce dependency on government and to develop community institution to soul to shoulder responsibility. ये इसका और भी एक उद्देश्य था कि डेवलप करना कम्युनिटी इंस्टीट्यूशन को ताकि वो अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद ही निभा सके। The high appreciation across the state has made it successful. जो इसका इतना ज़्यादा वहाँ पे प्रभाव पड़ा कि इसको सक्सेसफुल बन गया ये पूरे महाराष्ट्र में। State has proud to say that experiment brought unbelievable positive culture in the field of community development. इसका एक्सपेरिमेंट जो हुआ था तो ये बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल इसमें किया गया था, जो कम्युनिटी डेवलपमेंट में ये अपना बहुत ही बड़ा इसका भाग रहा। इसके बाद हम लोग को पढ़ना होता है वो है प्रॉस्पेरिटी थ्रू क्लीननेस। अगर क्लीननेस किया गया तो उसका प्रॉस्पेरिटी क्या होगा? To bring about an improvement in the general quality of life in rural areas. जो रूरल एरियाज का लाइफ है उसको और भी बढ़ोतरी देना। जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे सोलर सिस्टम लगाया गया है, सोलर लाइटिंग का इस्तेमाल किया गया है, जिससे क्या हुआ, रूरल क्वालिटी को बढ़ाया गया है कि रूरल में भी लाइट वगैरह, स्ट्रीट लाइट ये सब का इस्तेमाल किया गया, पेड़ पौधा लगाया गया, तो वहाँ के और भी क्या कि स्वच्छ हो सके, वहाँ के पीपल और भी स्वच्छता से और रह सकें। सेकेंड पॉइंट है to create competition among the villages for betterment of village development. Second point है कि ये कंपटीशन लाता था दो सभी विलेजेस के विलेजर्स के रूप में कि अपना गांव की और भी कैसे साफ रखे सकें, कैसे और भी बेहतर हो सके। To create cleanness in house, अपने हाउस में ये कैसे क्लीन कर सके, अपने हाउस को कैसे ये क्लीन रख सकें, ये सब के लिए वहाँ पे ये इस एक्सपेरिमेंट को किया गया था। Villages and environment with the help of people participation. To develop the initiatives among people regarding participatory rural development. ये कैसे पीपुल को जोड़ते थे और क्या कि रूरल डेवलपमेंट के लिए इस्तेमाल करते थे। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है to eliminate open defecation in minimise risk of contamination of drinking water sources and food. ये एलिमिनेट करता था डिफेक्शन को, मतलब डिफेक्शन ना हो सके, मिनिमाइज कर देता था रिस्क को drinking water source of food के रूप में, कि फूड भी बहुत अच्छा अच्छा यहाँ पे मौजूद किया जाता था। इसका एवोल्यूशन क्या हुआ, तो एवोल्यूशन पॉलिसी देखिए, ये जो किया गया था ये किया गया था पोस्ट 2000 में, ठीक है, 2000 में। State of Maharashtra adopted this paradigm shift of महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा यह किया गया था। Supply driven to demand driven approach, household subsidy to community rewards. Households को बहुत ही रिवार्ड दिया जाने लगा, जिसका गाँव अच्छा साफ होता तो इसको ब्लॉक लेवल पर रिवार्ड मिलता। गवर्नमेंट रूल क्या था, तो इम्प्लीमेंटर्स टू फैसिलेटर, इम्प्लीमेंटर करवाना फैसिलेटर को कि वो कैसे इम्प्लीमेंट करवाएं इस रूप में, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है since the major programs are launch in water and sanitation, Sant Gadge Baba clean village campaign. इसके बाद बहुत सारा अभियान चलाया गया गाडगे बाबा अभियान के बाद, जैसे घंटा गाड़ी एक था। तो घंटा गाड़ी के मतलब क्या है कि अभी के रूप में जो म्यूनसिपालिटी बस जो चलाए जाते हैं तो वो पहले घंटा गाड़ी के नाम से जाना जाता था। देखिए घंटा गाड़ी क्या था कि घंटा गाड़ी में आपको आके आपके कुछ कुछ दूरी पे आके ये बेल बजाते थे, बेल बजा के क्या कि वहाँ पे आप जाइए कूड़ा कचड़े इनके जो गाड़ी में रख दीजिए, ये अपना क्या करेंगे कि उसको डिकम्पोज करने के लिए आगे लेके जाएंगे। तो पहले अभी तो म्यूनिसिपल कार आते हैं तो वो सब में इसका इस्तेमाल किया जाता है। सब मनरेगा ये सब जो नगर निगम ये सब अभी काम कर रहा है, लेकिन उस समय उस सब कुछ भी नहीं था। तो ये सब स्वच्छता अभियान के कारण ही हो रहा है। संत गज गाडगे बाबा अभियान जो चलाया गया था महाराष्ट्र में, इसका भी बहुत बड़ा प्रभाव रहा है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड, वो है स्ट्रेटजी एडॉप्टेड इन महाराष्ट्र। किस किस टाइप का स्ट्रेटजी अडॉप्ट किया गया महाराष्ट्र में, तो सबसे आगे देखिए वहाँ पे सोलर सिस्टम दिया गया गाँवों में कि सबों के घरों में बिजली रहे। उसके बाद में क्या कि वहाँ पे पाठ्यक्रम, वहाँ पे क्या कि सरपंच केबिन दिया गया, जो भी सरपंच है उनके लिए केबिन, फिर पैरासोचर लाइट जो है स्ट्रीट लाइट ये सब दिया गया, बैटरी का सुविधा पूरा इन्वर्टर उन्वर्टर के साथ दिया गया, ताकि वहाँ पे सभी लोग एजुकेट हो सके अपना स्वस्थ स्वच्छता अभियान के साथ ही क्या कि वो भी अपना डेवलपमेंट कर सके। उसके बाद में आता है frequent visit to model villages to upgrade the motivational level of the villagers and efforts to the certain the changes. देखिए ये फ्रीक्वेंट विजिट होता था कि कभी-कभी जाएं और चेक किया जाता था, उसको मोटिवेट किया जाता था विलेजर्स को कि और भी कैसे वो अपने गांव को साफ सफाई रख सके। उसके बाद में आता है involvement of all stakeholder involve at the village level through committee. जितना भी इन्वॉल्वमेंट था तो सभी स्टेक होल्डर सभी कम्युनिटी के द्वारा ही, कमेटी के द्वारा ही किया जाता था, जितना भी डिसीजन हो सकता है ये सब के बारे में बोला जा रहा है, ठीक है। इसके बाद में आता है institutional structure of implementation. Institutional structure of implementation का मतलब कैसे कैसे ये पूरा इम्प्लीमेंट करवाया जाता था। तो देखिए सबसे आगे आता था नोडल डिपार्टमेंट, जो water supply and sanitation department के नाम से जाना जाता है, उसी को नोडल डिपार्टमेंट हम लोग बोलते हैं। इसके बाद इससे नीचे आता है डिस्ट्रिक्ट यूनिट। डिस्ट्रिक्ट यूनिट में यूनिट में 33 जिला परिषद होते हो थे, थर्टी थ्री, तैंतीस पूरा जिला परिषद होते थे। और इस तैंतीस जिला परिषद के नीचे आता था ब्लॉक यूनिट, और टोटल ब्लॉक यूनिट उस समय था थ्री हंड्रेड फिफ्टी वन, ठीक है, थ्री हंड्रेड फिफ्टी वन। और उसके बाद में विलेज यूनिट, जो कि विलेज यूनिट twenty seven thousand nine hundred two ग्राम पंचायत के रूप में डिवाइज डिवाइडेड था। और उसके बाद में आता था संत गेडगे बाबा ग्राम स्वच्छता समिति। तो इस टाइप में ये पूरा वर्क करता था। तो अभी यहाँ तक तो आपको समझ गया हो, समझ गए होंगे आप कि कैसे कैसे संत गेडगे बाबा ग्राम स्वच्छता अभियान चलाया जाता था और कई इसका कब शुरुआत किया गया था, इसका महाराष्ट्र पे कैसे इम्पेक्ट पड़ा, ये सब के बारे में समझ गए होंगे। आइए देखते हैं कुछ और पॉइंट के बारे। तो देखिए फ्रेंड, संत गेडगे बाबा अभियान जो चलाया गया था स्वच्छता अभियान, इसका बहुत ही बड़ा प्रभाव पड़ा था महाराष्ट्र विलेजेज एरियाज में। विलेजेज एरियाज में इस प्रकार प्रभाव बोल सकते हैं कि वहाँ के जो भी विलेजेस थे उनका साफ सफाई एक नेशनल लेवल से कंपैरिजन कर रहा था कि जैसा कि यहाँ देख रहे हैं पुल वगैरह बन चुका है, यहाँ पे बाथरूम किस प्रकार यहाँ पे देख रहे होंगे, ये देखिए यहाँ पे बाथरूम जो बनाया गया है ये सब नेशनल लेवल पे कंपटीशन दे रहा था संत गेडगे बाबा अभियान के चलते ही, ठीक है। इसका प्रमोशन जो था, तो प्रमोशन के लिए अब बड़ा नाम उस समय आया था सामने, जो अमिताभ बच्चन, जो हमारे यहाँ माननीय अमिताभ बच्चन जो हैं, तो वो वहाँ पे उसको प्रमोट किए थे। उसके बाद में एक बड़ा नाम था अन्ना हजारे, मिस्टर जो अन्ना हजारे थे वो भी यहाँ पर प्रमोट किए थे संत गेडगे बाबा अभियान का। और एक यहाँ पे हीरोइन हैं माधुरी दीक्षित, ये भी क्या प्रमोट किए थे संत गेडगे बाबा अभियान को। तो ये सब बड़ा नाम थे उस समय कि जब प्रमोशन के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट हेल्प किए थे। और अमिताभ बच्चन तो हमारे free of cost any time advertisement करते हैं गवर्नमेंट के लिए हर एक स्वच्छता अभियान में, ठीक है फ्रेंड। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हम लोग और भी देखते हैं। देखिए फ्रेंड, यहाँ पे महात्मा गांधी के द्वारा एक बहुत ही बेहतरीन लाइन बोला गया था, cleanness is next to God lines. ये महात्मा गांधी के द्वारा ये पॉइंट बोला गया था, क्लीननेस जो है गॉड लाइन्स से ही बनाए जाते हैं, ठीक है। Cleanness is next to God lines, God lines के ऊपर ही क्लीननेस है, ठीक है। तो यही पॉइंट है। नेक्स्ट पॉइंट जो कि है क्लीननेस के बारे में गांधी जी के द्वारा ये लाइन बोला गया था, ठीक है फ्रेंड। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हम लोग का एटेनिस के बारे में, लो कॉस्ट एटनिस और स्वराज्य अभियान के बारे में। तो आइए उस पॉइंट को देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड, वो है लो कॉस्ट अटर्नीज के बारे में। तो लो कॉस्ट अटर्नीज क्या होता है ये समझते हैं। सबसे फर्स्ट जो पॉइंट है, the government of India spends seven thousand crore a year just to build toilets, but it is true that the toilet commissioned to be built scarcely take into account the local conditions or cultures, are in uncomfortable, unaffordable despite the subsidy and often fall into disuse. देखिए लो कॉस्ट लैट्रिन क्या है, लो कॉस्ट लैट्रिन सिंपली क्या है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है सेवन थाउजेंड करोड़ रुपया तो देखिए ये क्या होता है, अनकम-, अनअफोर्डेबल होता है, क्योंकि 7000 करोड़ रुपया हर एक साल government of India low cost latrine पे खर्च करती है, क्योंकि ये बहुत सारा जगह पे इसको बनाया जाता है, लेकिन ये भारत का आप कंडीशन आप जान रहे हैं कि साफ सफाई नहीं हो पाता है, जिस चलते क्या होता है बार बार इसको कंस्ट्रक्शन किया जाता है। Toilet design need to factor in several condition from geography to water and culture for them to be usable and viable. देखिए जो टॉयलेट का वहाँ पे ज्योग्राफी होना चाहिए, इस प्रकार के वाटर और कल्चर के रूप में देखा जाना चाहिए कि कहाँ कितना ज़्यादा हो वहाँ पे उपयोग किया जा रहा है, कहाँ पे उसको यूजेबल और वायबल हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। An India water portal study for example points to the fact that even popular low cost toilet like pit latrine could lead to adverse environment impact besides propagating manual scavenging, a human right battle India has been fighting over the decades, 5 decades. देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे अगर एग्जांपल ले इंडिया वाटर पोर्टल स्टडी का, तो यहाँ पे लो कॉस्ट टॉयलेट के लिए पीट लैट्रिन टाइप बना कर यहाँ पे दिया जाता है, जिससे क्या होता है ह्यूमन राइट बैटल अभी तक ही इससे क्या हो रहा है जूझ रही है कि यहाँ पे एक अच्छा सिस्टम नहीं आ पा रहा है। Gramalaya has been constructing toilet in rural India for over 2.5 decades now and list the following condition as factor to be taken into account for toilet to become household and community friendly. Gramalaya जो है वो क्या कर रही है कि 2.5 साल से वो टॉयलेट बना रही है, जिससे एक कंडीशन हो रहा है कि कम्युनिटी फ्रेंडली बनाया जा सके। तो इसका कुछ कुछ फैक्टर्स है कि इस पे ये डिपेंड करता है। तो अफोर्डेबिलिटी, उसके बाद स्पेस इन होम, होम में कितना स्पेस है, उसके पास पैसा कितना अफोर्ड कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। फिर geographical condition of soil, water table ETC, फिर cultural habit, availability of water, scarcity of water, इस पे डिपेंड करेगा। फिर availability of skilled and semi skilled man power. इसके बाद बात आता है in battle for betterment sanitation for 600 million Indians who defect, defecate in the open air toilet that is well designed is a critical aspect. तो यहाँ पे देखिए 6000 मिलियंस ऑफ इंडियन जो ओपन टॉयलेट का इस्तेमाल करते हैं, जिसको वेल डिजाइन क्रिटिकल एस्पेक्ट के रूप में यहाँ पे देखा जाता है। अब कुछ कुछ और अनदर फैक्टर को हम लोग देखते हैं।
देखिए there are ten low cost latrine, दो यहाँ पे दस लो कॉस्ट लैट्रिन के बारे में बताया जा रहा है, ten different low cost latrine, जैसे plinth level toilet with temporary structure, ये लो कॉस्ट है, ठीक है। फिर toilet only model with hollow bricks, hollow bricks toilet type. फिर toilet attach with bathroom, W और hollow bricks and no roof, इस टाइप। फिर toilet only model W divide by W यहाँ पे slash concrete rings pit and roof, twin pit, इसमें पावर फ्लैश लैट्रिन टाइप होता है। फिर इसको सैन टॉयलेट, फिर biogas link toilet, child friendly toilet, तो ये सब टेन यहाँ पे लैट्रिन बताया गया है, नाम उसका बताया जा रहा है कि जो लो कॉस्ट लैट्रिन के रूप में जाने जाते हैं। फिर नाइन स्कूल सैनिटरी कॉम्प्लेक्स, फिर आंगनबाड़ी टॉयलेट। तो यहाँ पे दस प्रकार का टॉयलेट मेनली गवर्नमेंट बनाती है और हर एक लेवल पे इसको बनाया जाता है। अब इसके बाद हम लोग को बात करना है jalswarajya scheme के बारे में। तो आइए देखते हैं सबसे आगे जल स्वराज्य के मतलब। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हम लोग को पढ़ना होता है फ्रेंड, वो है jalswarajya scheme के बारे में। तो देखिए jalswarajya scheme मेनली ये महाराष्ट्र में हुआ था। तो इसका मेनली अनदर नाम क्या था, तो आपला पानी। महाराष्ट्र में स्वराज्य आपला पानी इसको नाम से जाना जाता है। जल स्वराज्य का मतलब क्या है कि जल का अपना क्या अधिकार, स्वराज्य बोल सकते हैं अधिकार को, ठीक है। तो जल स्वराज्य मतलब आपला पानी। Gram Vikas Sansthan has implemented this program in the rural area so that the program of shortage, problem of shortage of water and lack of safe drinking water can be solved by a sustainable facility of water and can be created in rural areas through Jal Swarajya and Apla Pani program. Gram Vikas Sansthan ये लॉ को इम्प्लीमेंट कराया, ये स्कीम को इम्प्लीमेंट करवाया। ये स्कीम रूरल एरियाज में इम्प्लीमेंट इम्प्लीमेंट किया गया था, गांव क्षेत्र में, ग्रामीण क्षेत्र में इसका इस्तेमाल किया जा गया था। इसका इस्तेमाल करने का मेनली पर्पस ये था कि कैसे ये शॉर्टेज ऑफ वाटर को रिड्यूस कर सके और लैक ऑफ सेफ वाटर को, जो ड्रिंकिंग वाटर जो होता है उसको कैसे सभी के पास में पहुंचा सके एक सस्टेनेबल तरीका से, ठीक है। The program is implemented with the help of World Bank. ये प्रोग्राम को वर्ल्ड बैंक के द्वारा, वर्ल्ड बैंक के हेल्प के मदद से, हेल्प से इसको इम्प्लीमेंट करवाया गया था। And the government of Germany 11 villages of Udgir taluka in Latur district and 6 villages of Songaon taluka in Hingoli district and 7 villages of Niphad Yeola taluka in Nashik district and 11 villages of Paithan and Gangapur taluka in Aurangabad district. ये सब के मदद से यहाँ पे जल स्वराज्य आपला पानी प्रोजेक्ट को यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया गया था। ये सब राज्यों में, इतने जिला में, इतने विलेजेस में किया गया था। तो इसके बाद अनदर पॉइंट देखते हैं jalswarajya scheme में। तो आइए समझते हैं। देखिए jalswarajya scheme के बारे में आप समझते हैं और भी अनदर पॉइंट को। jalswarajya scheme जिसको जल सुरक्षा अधिकार मुक्ति डिक्लेरेशन के नाम से भी, मुक्ति डिक्लेरेशन ये सब के नाम से भी जाना जाता है। ये 15 टू 16 मार्च 2003 में किया गया था, 2003 में, ठीक है। इसमें अब नेक्स्ट है वाटर इज नेचर पॉइंट में है water is nature's gift. Water क्या है? नेचर का ही एक गिफ्ट है। Water is nature's gift and the right to water is a natural basic right of all living beings and a human and a fundamental right of human beings. देखिए वाटर क्या है? एक नेचर गिफ्ट है, मतलब ये प्रकृति का एक यहाँ पे हम लोग को गिफ्ट है कि ये प्रकृति का देन है हम लोग का। इस चलते नेचर बेसिस है, यानी सभी का इस पे सेम अधिकार है, एक इक्वल अधिकार है। तो इसको में एक फंडामेंटल राइट होता है ह्यूमन बींग्स का, तो ये वाटर है, ठीक है, क्योंकि वाटर सबका है। पानी आपला पानी, यही स्कीम को बोला जाता है, आपला पानी के नाम से इसको जाना जाता है महाराष्ट्र में, आपला पानी, आपला पानी, ठीक है। तो आपला पानी का सिंपली ये यहाँ पे इम्प्लीमेंट करवाने के पीछे ये रीज़न था कि पानी जो है सबका है, ठीक है, पानी सबका है और सबका उस पर अधिकार है। तो इसको साफ सफाई भी सब रखिए और उसके बाद में इसका यूजेज भी अच्छा से होना चाहिए। Communities are custodians of water resource and highest right of conserve, for conservation, management and sustainable, sustainable utilization and equitable distribution should be with the community. Community क्या होते हैं? तो एक कस्टोडियंस के रूप में होते हैं वाटर रिसोर्स का, कि सब तक वाटर को पहुंचाएं एक इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन के रूप में। और उसके बाद में water can not be commodified and privatise. Water को कोई कमोडिफाइड नहीं कर सकता, प्राइवेटाइज कर सकता है कि आपको यह पानी अब फ्री में नहीं मिलेगा या आपको पानी अब खरीदना पड़ेगा, ये कोई आपको बोल नहीं सकता है। ये आप पर निर्भर करता है, डिपेंडेंसी आप, ठीक है फ्रेंड। तो वाटर को कोई प्राइवेटाइज नहीं कर सकता है। Rivers are natural living system which are lifelines of the ecosystem and biodiversity of human settlements. River क्या है तो एक नेचुरल लिविंग सिस्टम है जो लाइफलाइन है इकोसिस्टम का, बायोडाइवर्सिटी का एंड ह्यूमन सेटलमेंट्स का। Water conservation and rejuvenation and river rejuvenation need afforestation, afforestation और क्या कि of catchment and decentralised water harvesting and management through the basin. तो यही सब क्या था, वाटर कंजर्वेशन रिजुवेशन किया जाता था कि वाटर को कैसे हम लोग कंजर्व करें और कैसे उसका इस्तेमाल करें। तो यही था वाटर jalswarajya scheme का मतलब। सिंपली ये कॉमन चीज़ है, ये चलते ज़्यादा पॉइंट के बारे में नहीं जानेंगे, ये ज़्यादा हम लोग सिर्फ पॉइंट के बारे में चर्चा कर चुके हैं। jalswarajya scheme क्या होता है, कुछ कुछ पॉइंट के बारे में जान लिए। तो यही सब पॉइंट है jalswarajya scheme के बारे में। तो देख लेते हैं हम लोग सिलेबस को कि कोई पॉइंट तो छूटा तो नहीं। तो आइए सिलेबस को एक बार देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सिलेबस में हम लोग स्टार्ट किए थे आज इमर्जिंग Vermiculture से Emerging Trends के तक। Emerging Trends में हम लोग को पढ़ना था संत गज-, गाडगे बाबा, यहाँ पे एस छूटा हुआ है, Sant Gadge Baba Swachhatha Abhiyan and low cost latrines और jalswarajya scheme. तो ये सभी पॉइंट्स को हम लोग इस लेक्चर में कर चुके हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर जब आएगा तो UNIT-8 को हम लोग स्टार्ट करेंगे जो कि है प्लम्बिंग। ये एक दिन का एक ही लेक्चर का ये चैप्टर है फ्रेंड, इसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पूरा करेंगे। So thank you all friend and please do like share and subscribe diplomawithsonu. जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप इस चे-, इस चैनल को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करने को कहें, ताकि और भी यहाँ पे आपको अच्छा अच्छा कंटेंट मिल सके, अच्छा अच्छा यहाँ पे आपको S B T related all information और ऑल स्टडी मटेरियल यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया जाएगा। ठीक है फ्रेंड, तो ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को आप लोग शेयर करें।